हेलो साथियों, नमस्कार। स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। साथियों, जैसे आपको ज्ञात है कि diksha jh tpd advance course 4 आ चुका है। उसके अंतर्गत आज हम लोग आंकड़ों का प्रबंधन जरूरी पूर्व ज्ञान का आकलन देखेंगे। इसके सभी आंसर को सटीक और विश्लेषण पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कहता है? नीलिमा जी ने आंकड़ों का प्रबंधन सिखाने के लिए इस गतिविधि की योजना बनाई। कक्षा में कितने बच्चों की कितनी बहनें हैं, यह पता लगाने के लिए उन्हें फर्श पर लगी एक पट्टी पर सीधी कतार में खड़ा होना होगा। इस पट्टी पर पहले से ही 0, 1, 2, 3 इत्यादि लिखा हुआ है। यह गतिविधि कौन सी कक्षा या कक्षाओं के बच्चों के स्तर के अनुसार होगी? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपको इसमें देना है। यस, इसका आंसर हो जाएगा कक्षा 4 और कक्षा 5। चलिए आप सबमिट करते हैं। देखिए, ये आपका आंसर सही हुआ। आगे बढ़ते हैं। नंबर 2, रोहित जी ने अपनी कक्षा में बच्चों के सामने ये सवाल रखे, हम आसपास के पेड़ पौधे के बारे में क्या जानते हैं? हम आसपास के जानवरों के बारे में क्या जानते हैं? हमें आसपास के पेड़ पौधों और जानवरों के बारे में क्या जानना चाहिए? अभिषेक जी ने अपनी कक्षा में बच्चों के सामने यह सवाल रखे, हमारे स्कूल के पार्क में कितने प्रकार के पेड़ पौधे हैं? हमारे आसपास कितने प्रकार के जानवर हैं? हमारे आसपास कितने प्रकार के कीड़े मकोड़े हैं? इन सभी सवालों में से कौन से सवाल आंकड़े इकट्ठा करने के लिए सही रहेंगे? तो जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं आप उनमें से एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपको देना है। जी हाँ, इसका सही आंसर आपको लगाना है 3, 4 एंड 5। ये इसका सही आंसर होगा। चलिए क्लिक करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आंसर आपका सही हुआ। जी हाँ, आगे बढ़े। नंबर 3, इन कौशलों में से कौन से कौशल कक्षा 1 में आंकड़ों के प्रबंधन की समझ के लिए पूर्व ज्ञान होंगे? ठीक है, ये जो कौशल दिए हुए हैं इनमें से आंसर आपको चुनने हैं। एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं इसमें। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्गीकरण और गिनती। चलिए सबमिट करते हैं। ये देखिए आपका आंसर सही हो गया। आगे बढ़ते हैं। नंबर नंबर 4, आनंदी जी कक्षा 1 के स्तर के अनुसार इन प्रश्नों में से कुछ प्रश्न चुनना चाहती हैं। उनकी मदद करने के लिए आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। ठीक है, तो जो ऑप्शंस दिए हुए हैं इसमें से आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये, कक्षा में बच्चों को कौन सा खेल पसंद है, कक्षा में हर बच्चे के परिवार में कितने लोग हैं। चलिए सबमिट करते हैं। ये आपका आंसर सही हुआ। आगे बढ़ते हैं। नंबर 5, आंकड़ों के प्रबंधन के इन चरणों में से सबसे महत्वपूर्ण चरण कौन सा है? आंकड़ों के प्रबंधन के चरण में से सबसे महत्वपूर्ण चरण आपको बताना है। आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। जी हाँ, आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विषय के अनुसार सवाल बनाना। सबमिट करिए। ये देखिए आंसर आपका सही हुआ। आगे बढ़ते हैं। नंबर 6, विषय के अनुसार सवाल बनाने का चरण इन कौशलों में से कौन से कौशल की समझ के लिए भी ज़रूरी है? ठीक है, आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो चलिए इसमें एक विकल्प चुन सकते हैं, तो कौन सा होगा, इसमें आपको ध्यान लगाना है। ये हो गया, आंसर हो जाएगा आपका समस्याओं को सुलझाना। चलिए सबमिट करते हैं। देखिए आपका आंसर सही हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 7, कक्षा 3 के बच्चों ने इस सारणी को, जो देखिए आप सारणी देख रहे हैं, घर में पालतू जानवर बच्चों की संख्या, ठीक है, चित्रालेख में कुछ इस तरह दिखाया। ठीक है, जैसे ऊपर डिजिट दिया हुआ उसी तरह चित्रालेख में चित्र बना करके दिखाया। ठीक है, तो सवाल कहता है कि इस चित्रालेख को सही करने के लिए आप बच्चों को क्या सुझाव देंगे। ठीक है, ऑप्शन दिया हुआ, इसमें से आपको सिलेक्ट करने हैं। ठीक है, जी हाँ, इसमें से आपको सिलेक्ट करने हैं। ये देखिए इसमें सही आंसर हो जाएगा सभी श्रेणियों को चित्रालेख में रखना, जानवरों के चित्र न इस्तेमाल करना। चलिए सबमिट करते हैं। देखिए ये आंसर आपका सही हुआ। आगे बढ़ते हैं। नंबर 8, इस जानकारी को देखिए, घर में पालतू जानवर बच्चों की संख्या, ये डेटा दिया हुआ है। उसके बाद कक्षा 4 के बच्चों ने दंडालेख बनाया। ठीक है, अब कहता है कि सवाल, इस दंड आलेख को सुधारने के लिए आप बच्चों को क्या सुझाव देंगे? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। ठीक है, एक विकल्प चुन सकते हैं, तो क्या सुझाव देंगे बच्चों को? तो यहाँ देखिए, ब्लॉक्स की मदद से पहले दंड आलेख बनाकर देखें। ठीक है, ये आपका सही आंसर होगा। सबमिट करें। देखिए आंसर आपका सही हुआ। आगे बढ़ते हैं।
नंबर 9, प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को चित्रालेख, दंड आलेख और चपाती चार्ट की मदद से आंकड़ों को दिखा पाना क्यों सिखाना चाहिए? ठीक है, इसका आंसर जो है सो यहाँ से लेना है, ऑप्शन से आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। ठीक है, एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंकड़ों को दिखाने के लिए। चलिए ये आपका आंसर सही हुआ। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए 10वां नंबर सवाल, कक्षा 5 के बच्चों ने इस चपाती चार्ट को देखकर, ठीक है, आप देख रहे हैं कि कलर अलग अलग है, सबका मतलब अलग है। घर और खेतों में काम, घर और दुकान में काम, घर पर काम और अध्यापिका। यह निष्कर्ष निकाले, सबसे ज़्यादा बच्चों की माँ घर और खेत में काम करती है, उतने ही बच्चों की माँ घर और दुकान में काम करती है। सबसे कम बच्चों की माँ घर पर काम करती है और अध्यापिका की तरह काम करती है। इन निष्कर्षों को सुधारने के लिए आप बच्चों की कौन सी समझ पर काम करना चाहेंगे? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ आपको देखना होगा आंसर क्या होगा। यहाँ हो जाएगा आपका आंसर आंकड़ों को पढ़ने की, और अगला आंसर हो जाएगा आपको चपाती चार्ट को बनाने की, चपाती चार्ट को पढ़ने की, सॉरी आंकड़े को पढ़ने की, आंकड़ों को पढ़ने की और चपाती चार्ट को पढ़ने की। चलिए सबमिट करते हैं, आंसर आपका सही हुआ है। चलिए सो दोस्तों ये रहा आपका आंकड़ों का प्रबंधन, जरूरी पूर्व ज्ञान का आकलन। अब इसे बिल्कुल बारीकी से समझें और JHTPD advance course 4 का सर्टिफिकेट आराम से लें, और इसके सभी पार्ट आपको मिल जाएंगे चैनल पे। आप ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So thanks for watching, wait for the next video.